Class six subject English lesson one faithful friend वफादार मित्र। ये दो दोस्तों की अफ्रीकी लोककथा है जो हर मामले में एक दूसरे के लिए ही बने थे। वे इतने एक जैसे दिखते थे कि कोई भी उनमें अंतर नहीं कर सकता था। और उन्होंने अलग अलग परिस्थितियों में दोस्ती साबित की। ये सच ही कहा जाता है कि कोई भी आसानी से धन और दौलत कमा सकता है, लेकिन मोजो या रोजल जैसा सच्चा शैतान ढूंढना बहुत मुश्किल है। एक अफ्रीकी जनजाति में एक ही दिन दो लड़कों का जन्म हुआ और वे बड़े होकर पक्के दोस्त बन गए। उनके नाम मोजो और रोजल थे। मोजो अमीर था, रोजल गरीब थी। वे इतने एक जैसे दिखते थे कि कोई भी एक को दूसरे से नहीं पहचान सकता था। बीस साल बाद मोजो को लगा कि वह अपनी जवानी घास काटने, खरगोशों, चूहों का शिकार करने जैसे बेकार कामों में बिता रहा है। उसे बाहरी दुनिया का कुछ देखने की इच्छा थी। ये स्पष्ट था कि उसे अपने सबसे अच्छे दोस्त को अपने साथ चलने के लिए कहना चाहिए। जब वे एक गांव में पहुंचे तो मोजो ने एक बहुत ही खूबसूरत लड़की विरियाना को देखा। वह विरियाना की सुंदरता से इतना प्रभावित हुआ कि उसने तुरंत उससे शादी करने के लिए कहा। विरियाना ने कहा, मेरे पिता गांव के मुखिया हैं और वह चाहते हैं कि मेरी शादी एक ऐसे व्यक्ति से हो जो अलौकिक कार्य करने में सक्षम हो। वह मेरे चाहने वालों के लिए कई खतरनाक और असहनीय कार्यों का आयोजन करते हैं और ऐसे कार्यों को देखने के लिए मुझे डर है कि मैं बूढ़ी हो जाऊंगी बिना कभी शादी किए। ये सुनकर मोजो मुखिया के पास गया और बोला, सर, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। सूरज पूरी दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला है। आप मुझे कोई भी काम सौंप सकते हैं और वो पूरी तरह से पूरा होगा। मैं निश्चित रूप से सफल होऊंगा, क्योंकि आपकी बेटी के लिए मेरा प्यार असीम है। लेकिन मोजो तब निराश हो गया जब मुखिया ने उसे अपने भरण पोषण के लिए चार दिन और चार रातें बिना किसी भोजन या पानी के बिताने के लिए कहा। मुखिया ने उससे ये भी कहा कि यदि वह सफल नहीं हुआ तो उसे मार दिया जाएगा। वह प्रेम से इतना अभिभूत था कि उसने शर्तें स्वीकार कर लीं।
मुखिया के आदमियों ने उसे एक जेल जैसी झोपड़ी में डाल दिया, जिसमें कोई खिड़कियां नहीं थीं, और लंबे और संकीर्ण द्वार में एक चीड़ी सड़क और एक मानव प्रहरी को हिलाएं। मोजो ने अपना बिस्तर लगाया और सड़क की ओर मुंह करके सब कुछ देखा, और इस तरह पहला लंबा दिन फिर से धीरे धीरे सनबेड में से रेंगने लगा। जब रात की दीवार रोजा ग्लेजर सो गए, मोजो की पूर्व निर्धारित योजना क्रियान्वित हो गई। दीवार को गीला करने के बाद रोजल ने अपने चाकू से उसमें एक छोटा सा छेद किया और इस छेद के माध्यम से उसने चुपचाप एक खोखला सरिया डाला और उसके सिरे को पानी के कंटेनर में डुबोया। किनारे पर यह छेद बिना उठे ही सड़ांध जीवन देने वाला तरल पदार्थ पीने में सक्षम था। दूसरे छोर पर मोजो कंटेनर को सूखा दिया गया था। रोजल ने रीढ़ को हटा दिया, छेद को छिपाने के लिए दीवार को मिट्टी से ढक दिया और चुपचाप भाग गया। अंधेरे में चले जाओ।
हर रात उसने ऐसा किया, जबकि गार्ड को और अधिक संदेह हो गया, क्योंकि कोई भी पिछला आदमी भोजन और पानी के लिए रोने से पहले दो दिन से अधिक नहीं रुका था। चौथी रात उसने मोजो को अपने बिस्तर की चटाई पर लेटते हुए झोपड़ी की दूसरी दीवार के सामने सोने का आदेश दिया। मोजो को अपने जीवन में पहली बार डर का एहसास हुआ। रात हो गई और गार्ड को हल्की खुरचने की आवाज़ सुनाई दी और कुछ मिनटों के बाद एक खोखला सरिया घुस गया और उसने रोजल के कंटेनर से पानी पी लिया। वह चिल्लाया, तो इस तरह से तुमने पिछले चार दिनों से धोखा देकर खुद को जीवित रखा है। मुखिया को सुबह इस बारे में पता चलेगा, पानी से भरा मेरा अपना कंटेनर इसका सबूत होगा जो तुम्हारे जीवन को समाप्त कर देगा। रोजल ने ये सुना और कांपती उंगलियों से रीढ़ को वापस खींच लिया। अंधेरे में छुपते हुए उसने सोचा कि वह उस दोस्त की मदद कैसे कर सकता है जो उसे भाई के समान प्रिय था। अचानक अंधेरे से चीखती हुई आवाज आई, नौजवान, तुम चिंतित दिख रहे हो, क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? रोजल ने नीचे देखा तो उसे एक चूहा मिला। चूहे ने कहा, मैं इंद्रल हूँ, मुझे अपनी समस्या बताओ और मैं समाधान खोजने का प्रयास करूँगा। जब रोजल ने अपनी समस्या बताई तो इंद्रल ने कहा, आज रात तुम अच्छी नींद सो, तुम्हारा दोस्त ठीक हो जाएगा। इंद्रल झोपड़ी में पहुंच गया और उसने दीवार में एक छेद कर दिया, और जब गार्ड सोता रहा तो उसके चेहरे पर विजय की एक भयानक मुस्कुराहट आ रही थी। उसने कंटेनर को छेद के माध्यम से धकेल दिया जहां उसके दोस्त सफ़ेद चींटियां वाह वाह में इंतजार कर रही थीं। उन्होंने कंटेनर खाना खत्म कर दिया, यहां तक कि सबसे छोटी चिप भी बची रही। अगली सुबह गार्ड को पता चला कि उसके पास कोई कंटेनर नहीं है और कोई भी उस पर विश्वास नहीं करेगा क्योंकि मोजो विरियाना से शादी करने और उसे अपने साथ अपने गांव वापस ले जाने में सक्षम था। वहां उसके पिता ने मोजो और रोजल को दो जादुई चाकू इतने एक जैसे दिए कि कोई भी उनके बीच अंतर नहीं बता सका। एक दिन तुम्हें चाकुओं के जादू की आवश्यकता होगी, उसने उनसे कहा। कुछ महीनों के बाद रोजल ने घोषणा की कि उसे एक दूर के गांव की यात्रा करने और अपने लिए एक पत्नी खोजने की इच्छा है। लेकिन सबसे पहले उन्होंने एक कपास के बीज का पेड़ लगाया और कहा कि जब यह उनके घुटने जितना ऊंचा हो जाएगा तो वह इसे छोड़ देंगे। जब पेड़ बड़ा हो गया और वह अपनी यात्रा पर निकलने वाला था तो उसने मोजो से कहा, देखो, यह मेरा कपास के बीज का पेड़ कैसे खिलता है, जिसे मैंने तुम्हारे द्वारा मुझे दिए गए जादुई चाकू से काटे गए छेद में लगाया था। पिताजी, अगर ये पत्तियां मुरझाकर सूख जाएं, तो ये संकेत होगा कि मैं या तो मर चुका हूँ या सबसे बड़ी मुसीबत में हूँ। अलविदा, और मेरी अनुपस्थिति के दौरान आपकी खुशियाँ बढ़ेंगी। कुछ दिनों के बाद वह एक गांव में दाखिल हुआ। निकट आकर उसने सैकड़ों लोगों के कंठों से एक विशाल दुखद ध्वनि निकलती हुई सुनी और उसके ठीक सामने सूखी नदी के तल पर एक अकेली लड़की बैठी हुई दिखाई दे रही थी। वह बहुत सुंदर थी और वह उससे प्रेम करने लगा था। इससे पहले कि वह उसके करीब आता, गांव में दुख का कारण बनता। नदी के देवता क्रूर और मांग करने वाले हैं, इसलिए नदी तभी बहती है जब एक युवा लड़की की बलि दी जाती है।
आज मेरी बारी है, मैं रेवती, मुखिया की बेटी हूँ। इसलिए चले जाओ और मुझे छोड़ दो, इससे पहले कि सूर्यास्त के समय नदी के देवता निगलने आ जाएँ मुझे। लेकिन रोजल ने जाने से इनकार कर दिया, क्योंकि कौन आदमी उस महिला को छोड़ेगा जिससे वह प्यार करता है जब वह खतरे में हो। पूरे दिन वह उसके साथ बैठा और उसे उसके प्रति अपने प्यार के बारे में बताता रहा। जैसे ही सूरज डूबा, उनके पास की रेत में गड़गड़ाहट हुई और धरती से सबसे बड़ा ड्रैगन निकला जो रोजल ने कभी देखा था। यह विशाल बरगद के पेड़ जितना घना था और रोजल डर से भर गया था, लेकिन वह आगे बढ़ा और अपने जादुई चाकू के वार से उसने राक्षस का सिर काट दिया। बिना सिर वाले विशाल अजगर से पानी तेजी से निकल रहा था और जब वह वापस अपने बिल में घुसने की कोशिश कर रहा था, रोजल उसे टुकड़ों में काट रहा था। प्रत्येक टुकड़े से पानी निरंतर बहता रहा। खुशी और राहत के साथ हँसते हुए रोजल और रेवती नदी के तल से बाहर भागे क्योंकि नदी मीठे जीवन देने वाले पानी से भरी हुई थी, जब तक कि नदी गाँव से होकर नहीं बह रही थी और प्यासे ग्रामीण लालच से पानी पी रहे थे। रेवती और रोजल की जल्द ही शादी हो गई और उन्होंने गाँव से कुछ दूरी पर अपनी झोपड़ी बनाई। कृतज्ञ ग्रामीण उनके साथ दिन का समय गुजारने आए। शादी के कुछ सप्ताह बाद एक आश्चर्यजनक घटना घटी। उस गाँव में मांस का हर टुकड़ा, चॉप, स्टेक, यहाँ तक कि पैन में गर्म हो रही सॉसेज अचानक उछलकर दूर पहाड़ी की ओर भाग गया। रोजल को अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ। इससे पहले उसने कभी भी मांस को सचमुच चलते हुए नहीं देखा था। रेवती ने उसे समझाया, ऐसा अक्सर होता है। मांस उस दूर की पहाड़ी की ओर भागता है और मांस को निगल जाता है, और जो कोई भी उसके नीचे स्थित शक्तिशाली चट्टान के पास जाता है उसके साथ भी ऐसा ही किया जाएगा। कुछ दिनों बाद रोजल गाँव के दस युवकों के साथ शिकार पर गई। एक मृग को देखकर उन्होंने उसका पीछा किया और उत्साह में तब भी भागते रहे जब जानवर भयानक चट्टान से गुजरा, जिसने अपना पथरीला मुँह चौड़ा कर लिया और उन सभी को निगल लिया। उसी क्षण कई मील दूर मोजो रोजल द्वारा लगाए गए कपास के बीज के पेड़ पर खड़ा था। जैसे ही उसने देखा, पत्तियाँ सूख कर सूख गईं और उसे पता चला कि उसका दोस्त या तो मर गया था या बहुत खतरे में था। वह तुरंत अपने दोस्त को ढूँढने निकल पड़ा। तीन दिन बाद वह उस झोपड़ी में पहुँचा जहाँ रेवती और रोजल रहती थी। वह रोजल की तरह इतना दिखता था कि रेवती को लगा कि उसका पति शिकार से लौट आया है। तुम्हें गए तीन दिन हो गए, उसने रोते हुए कहा, तुमने गाँव वालों के लिए कई जानवरों का शिकार किया होगा। उसने रोजल होने का नाटक करते हुए उत्तर दिया, ये सफल रहा, लेकिन मुझे तुरंत फिर से चले जाना चाहिए, क्योंकि भैंसों का एक बड़ा झुंड शानदार शिकार की ओर बढ़ रहा है और हम बहुत सादे थे और हमें सर्दियों से पहले सभी मांस की आवश्यकता है जो हम प्राप्त कर सकते हैं बफा का कॉड।
और वह गांव की ओर भागा और मुखिया से बात की, जिसने दुखी होकर उससे कहा, निश्चित रूप से हमने रेवती को नहीं पकड़ा कि क्या हुआ, लेकिन ऐसा माना जाता है कि वे पवित्र पहाड़ी पर चट्टान द्वारा निगल लिए गए थे। मोजो ने कहा, रोजल मेरी सबसे प्यारी दोस्त है, मुझे उसे अवश्य बचाना चाहिए। कुछ युवकों को मुझे इस घृणित चट्टान तक ले जाने दो और मैं देखूंगा कि मैं क्या कर सकता हूँ। उन्होंने उसे हतोत्साहित करने की कोशिश की, लेकिन वह दृढ़ रहा और चार युवा शिकारी उसे चट्टान तक ले गए। वहाँ है, उन्होंने कहा, हम आपकी बहादुरी की प्रशंसा करते हैं, लेकिन हम स्वयं इससे भी आगे जाने से डरते हैं। मोजो चट्टान के पास गया और तुरंत उसने अपने जादुई चाकू से उस पर वार किया, और जैसे ही चट्टान दो हिस्सों में टूट गई, शिकारी खुश हो गए। खोए हुए दस शिकारी और रोजल गाते हुए, हंसते हुए और अपने दोस्तों के साथ फिर से सूरज की रोशनी में वापस आकर खुश होकर बाहर निकले। कौन सा मेरा पति है? रेवती चिल्लाई जब दोनों बिल्कुल एक जैसे दिखने वाले युवक उसके सामने खड़े थे। रोजल ने कहा, मैं तुम्हारा पति हूँ और यह मेरा प्रिय मित्र मोजो है। हम सभी को बचाया। और उसने उसे अपनी दोस्ती और साहसिक कार्यों के बारे में बताया, और जब कपास के बीज के पेड़ की पत्तियां सूख गईं और मोजो ने उसकी मदद कैसे की। वे मोजो के साथ घर वापस चले गए, उसके पास एक घर बनाया, और दोनों युवक और विरियान और रेवती अपने पूरे जीवन भर प्रिय मित्र बने रहे।